हर विर्द्यार्थी अपनी जीवन में एक बार आयस बनने के लिए अवश्य ही सोचता है। इस पत से जोड़े समवान, समाजिक प्रतिष्ठा तथा शक्तियां इतनी ज्यादा हैं कि सभी लोग अपने जीवन में कभी न कभी आयस बनने का सपना जरूर देख लेते हैं। यह भारत की सबसे बड़ी सरकारी नौकरे हैं जो हर व्यक्ति के जीवन को कहीं न कहीं प्रभावित जरूर करती है। ऒर एक हैं कि शेड्यूल कीसा होता है या कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, आवेदन का शिलक कितना होता है। तो आज के इस विडियो में हम इस प्रइक्षा आवेदन करने से ले कर साकशाथ कर देने की प्रक्रिया के बारे में आपको बताने जा रहे हैं नमस्कार स्वागत है आपका प्रभात एक्जाम की यूट्यूब चैनल पर ये कैसा प्लाटफॉर्म है जो आपको मिलती है सभी competitive exam से जोड़ी महत पूर्पूर जानकारया जो आपको किसी पे एक्जाम में सफल होने में काफी मदब कर सकती है मेरा नाम एश्वर्या है अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आँ है तो आप में लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारे लीटिस्ट वीडियो और अप्डेट सबसे पहले आप तक पहुंचे इसके लिए बेला आइकॉन को भी प्रेस करना बिल्कुल ना पूले और अगर आप साथी साथ JPSC की तयारी कर रहे हैं तो हमारे नए यूट्यूब चैनल मिशन JPSC को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इसमें हम अप्लोड करते हैं बहुत सारी इंपोर्टन्ट वीडियो जो आपको एक्जाम में सफल होने में काफी मददकार होंगे तो आईए शिरवात करते हैं आज के वीडियो की जो है फॉर्म भरने से लेकर इंटिव्यू तक आएस एक्जाम की पूरी जानकारी तो सबसे पहला पॉइंट है कब निकलती है इस सिविल सर्विसेस की नोटिफिकेशन तो हर साल यूपीएसी सिविल सर्विसेस परीक्षा के लिए सबसे पहले एक नोटिफिकेशन जारी करता है और इस नोटिफिकेशन में परीक्षा के इंपोर्टन्ट टेट्स, इलिजिबिलिटी, इत्यादी से सम्बंदित जानकारियां होती है तो सामाने दहे यूपीएसी ये नोटिफिकेशन फरवरी महीने के आखिरी हफ़ते में जारी करता है आगे बढ़ने से पहले, यूपीएसी की प्रिलिम्स परीक्षा में गैरेंटीट सक्सेस के लिए भारत का प्रसित पॉब्लिशर प्रभात प्रकाशन आपके लिए लाया है यूपीएसी 26 वर्शों के टॉपिक वाई सौल्ड पेपर्स आई ये इस डॉक्टर मनीश रंजन की इस बुक में है एक्स्प्लेंड आंसर्स और ट्रेंड अनालिसिस इसके साथ ही जरूर पढ़ें यूपीएसी सीसाट जिसमें है पेपर 2 के 2011 से 2020 के सौल्ड पेपर्स ये दोनों बुक्स इंग्लिश में भी अवेलिबल हैं आज ही ओर्डर करें ऑनलाइन अमेजन या फ्लिपकार्ड से और क्रैक करें यूपीएसी एक्साम तो नेक्स्ट पॉइंट इस क्या है आवेदन करने का तरीका और शुर्क तो आज किलके डिजिटल एज में यूपीएसी भी डिजिटल हो गया है और अब सिवल सर्विसेस क की फॉर्म ऑनलाइन भरे जाते हैं अब उमीद्वार फॉर्म भरने के लिए जरूरी डॉक्यूमेंट्स की डिजिटल कॉपी और अपनी फोटो और सिगनचर को भी ऑनलाइन यूपीएसी के पोर्टल पर अप्लोड कर सकता है ये प्रक्रिया मार्ज के महिने में पूरी की जाती है और आवेदन के लिए उमीद्वारों को करीब तीन सब्ताहा का समय दिया जाता है इस परिक्षा में महिला उमीद्वारों दिप्यांगों और SCST वर्प के उमीद्वारों के लिए आवेदन की प्रक्रिया निश्शुर्ख होती है नेक्स्ट इस गलत आवेदन भरन करना होगा अगर आप एक से ज्यादा आवेदन करने हैं तो आपके जस आवेदन का रिजिस्ट्रेशन नमबर यानि की RID नमबर ज्यादा होगा उससे ही स्विकार क्या जाएगा इसके अलावा अगर आपने पुरानी आवेदन के लिए फीस जमा कर दी है तो नए के लिए जमा करनी होगी पुरानी फीस एजस नहीं कि जाती और नहीं उसे वापस किया जाता है तो अपना अप्लिकेशन फॉर्म बहुत ही सावधानी से भरी तो नेक्स्ट इस परिक्षा में बैठनी की योगयता और नागरिकता तो इस परिक्षा में भारतिये नागरिकों के साथ टिबत के रिफ्यूजी नेपाल और भूटान के नागरिक भी शामिल हो सकते हैं लेकिन आईस और आईपियस में भर्ती के लिए अभ्यरति को भारत का नागरिक होना अनिबारे हैं इस परिक्षा में भारतियांबुल के लोग जो अलग-अलग देशों में हैं वो भी शामि नेक्स्ट इस शैक्षिक योगिता तो इस परीक्षा के लिए किसी भी मान्यता प्राप्ट संस्थान से किसी भी विशे में ग्राजुएट होना अनिबारे है फाइनल वर्ष अपेरिंग वाली छातर भी इस परीक्षा में भाग ले सकते हैं और इस परीक्षा में बैठने के नेक्स्ट इस आयू सीमा याने की एज लिमित तो इस परीक्षा के लिए अभिरती को 21 साल की नियूनतम आयू का होना अनिबारे है अलग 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 अधिक्तम निर्धारत की गई है सामानी श्रेडी के लिए 32 वर्ष अन्ये पिछडा वर्ग के लिए 35 वर्ष और SC और ST के ये 37 वर्ष तक की आयू नरधाल की गई है, विद्लांक श्रेडी में और भी स्यादा चूर दे गई है और उनके लिए अधिक्तम आयू सीमा 42 वर्ष नरधाल की गई है, तो आयू की गढ़ना विज्यापित वर्ष की दिनांग एक अगस से की जाती है, अभ्यर्थियों को में अंकित करना होता है, फॉर्म भरते समय उन्हें परीक्षा का माध्यम भी बताना होता है, फॉर्म भरते समय उन्हें अपनी पसंद की सर्विस को क्रम वार बताना होता है, और साथ ही सार उन्हें अपनी पसंद की राज्यों की सूची भी क्रम बधरूप में देनी होती ह कि वो कहां कहां सर्विस करना पसंद करेंगी और सिलेक्शन हो जाने पर इसी क्राम और रांग की आधार पर उन्हें सर्विस और कार्डर आवंटिद किया जाते हैं इस परिक्षा में हर श्रेणी के अभियरतियों के लिए अटेंप्स निर्धारित किये गए हैं तो अटेंप्ट का मतलब है कि किसी भी श्रेणी के अभियरती इस परिक्षा में कितनी बार शामिल हो सकते हैं तो सामानी श्रेडी के लिए 6 अटेंप्ट निर्धारित हैं और अन्य पिछड़ा वर्क के लिए 9 अटेंप्ट और S.E.S.T. के लिए कोई सिमा नहीं है यहां ध्याद देने वाली बातिया हैं कि UPSC सिर्फ फॉर्म भरने को अटेंप्ट नहीं मानता बलकि प्रारंभिक परिक्षा के किसी भी एक पेपर में समलित होने को अटेंप्ट माना जाता है नेक्स्ट इस परिक्षा का पाटन तो UPSC इस परिक्षा को दो चरणों में आयोजद करता है पहला चरण है प्रारंभिक परिक्षा और दूसरा चरण है मुक्य परिक्षा मुख्य परिक्षा के दो भाग होते हैं पहला प्रमुख लिखित परिक्षा तथा दूसरा इंटेव्यू चरण पहले चरण को प्रारंभिक परिक्षा कहते हैं और इसके मार्क्स फाइनल मेरिट में नहीं जोड़े जाते ये क्वालिफाइन पेपर होता है और मुख्य परिक्षा के दोनों भागों में अर्जित मार्क्स के आधार पर फाइनल मेरिट लिस्ट पनती है प्रारंभिक परिक्षा अब्जेक्टिव टाइप की होती है जिसमें हर सवाल के चार ओप्शन होते हैं और उमीद बारुकोन में से सही जवाब का चयान करना होता है और इस परिक्षा में नेगर्टिव मार्किंग में होती है ये परिक्षा मई जुन के महीने में आयोजित की जाती है और इसके परिणाम अगस्त में खोशित किया जाते हैं मुख्य परिक्षा subjective type होती है और इसमें भारती भाषाओं के दो निवन का एक, सामान्य अध्यन के चार और optional subject के दो पेपर्स होती हैं इनमें से भाषा के पेपर्स की marks final merit list के लिए नहीं जोड़े जाते ये परिक्षा नवंबर दिसंबर के महीन में आयूजित के जाती है और इसके परिणाम February में खोशित के जाती है तो मुखे परिक्षा में qualify करने के बाद उमीदवार को interview के लिए दिली बुलाया जाता है यहां उनका साक्षाकर UPSC के board members द्वारा लिया जाता है interview आमतोर पर मई के महीने में किया जाता है और इसके परिणाम तस दिन के अंदर खोशित कर दिये जाते हैं तो उमीद है कि अब आपको UPSC के आवेदन प्रक्रिया से लेकर interview तक की जानकारी मिल गई होगी अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ भी से जरूर शेयर करें और अगर आपके पास हमारे ले कोई सवाल हैं, questions हैं, suggestions हैं तो comment box में लिखकर हमें बता दें तो जल्दिया आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक पर एक नए वीडियो के साथ देखते रहें प्रभात एक साथ, नमस्कार